नमस्कार दोस्तों, my kisan dost YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका किसान दोस्त यश जाट। और दोस्तों, काफ़ी दिनों से आपको मैं प्रेजेंट में आके कोई भी वीडियो नहीं दे पा रहा था, उसके लिए क्षमा चाहूँगा, क्योंकि दोस्तों मैं दिल्ली कृषि उन्नति मेले में गया था। वहाँ से जैसे ही आया मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो गई थी। तबीयत ख़राब होने के कारण मैं प्रेजेंट में आके आप लोगों के लिए वीडियो नहीं बना पाया। लेकिन दोस्तों अब मैं पूरी तरीके से ठीक हूँ और आपको प्रेजेंट में वीडियो मिलते रहेंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि ग्रीष्मकालीन गहरी जुताई के क्या फ़ायदे हैं, कब किसान भाइयों को करना चाहिए और इसे कैसे करना चाहिए, इसके क्या नुकसान है नहीं करने पर, इन सारी बातों को लेकर आज का वीडियो है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा।
दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कि यदि हम गर्मी में गहरी जुताई नहीं करें तो उसका असर क्या होगा। दोस्तों जैसे ही हम रबी की फसल को काटते हैं, उसके काटने के बाद खेत के अंदर कुछ नमी रहती है, तो इसका जो सीधा फायदा होता है वो ये जो अवांछित पौधे होते हैं, खरपतवार होते हैं, ये उठाते हैं और उसी नमी और जो खेत में मौजूद खाद है उसका उपयोग कर ये बड़े हो जाते हैं। बड़े होने के बाद ये सैकड़ों की संख्या में अपने बीजों को ज़मीन के ऊपर गिरा देते हैं, जिसके कारण अगली फसल में भारी मात्रा में खरपतवार उग जाते हैं। वो बरसात के साथ ही उगना स्टार्ट हो जाते हैं, जिससे ज़मीन में मौजूद पोषक तत्वों का ये दोहन करते हैं एवं पोषक तत्वों के दोहन हो जाने के कारण जो अपनी दूसरी फसल है उसके उत्पादन में कमी आने लगती है। इसके अलावा दूसरी समस्या ये आती है कि जैसे ही हम फसल की कटाई करते हैं, हर बार सामान्य स्तर सामान्य स्तर की हल्की जुताई हम खेतों में करवाते हैं। ऐसे हम करवाते हैं जिससे जिसके कारण क्या होता है कि कुछ इंच ज़मीन के अंदर एक कठोर परत का निर्माण हो जाता है। वह जो कठोर परत बन जाती है, कठोर परत का नुकसान ये होता है कि जब भी हम अगली फसल के पौधे लगाते हैं तो उसकी जो जड़ें होती है उस कठोर परत को पार नहीं कर पाती है, वो जड़ें अच्छे से विकास नहीं हो पाती है। और हम सभी जानते हैं कि अगर जड़ें अच्छे से विकास नहीं हुई तो पौधा अच्छे से विकसित नहीं हो पाएगा, और पौधा अच्छे से विकसित नहीं हुआ तो सीधा सीधा असर हमारा उत्पादन पर आ जाता है। साथ ही उस कठोर परत के कारण क्या होता है, जब बरसात का पानी अपने खेतों में गिरता है तो पानी ज़मीन के अंदर नहीं उतर पाता है, वो खेत के अंदर भरा रह जाता है। खेत के अंदर पानी भरे रहने से क्या होता है कि पौधे की जड़ें सड़ने लगती है। जैसे ऊपर से गर्मी पड़ती है और जैसे अपने खेतों में पानी भरा रहता है तो पौधे की जड़ें सड़ने लगती है। इस कारण से हमारी कई सारी फसल खराब हो जाती है और उसका भी असर हमारे फसल उत्पादन पर सीधे सीधे तौर पर पड़ता है। इसके अलावा दोस्तों कई बार कई सारे कीट, फंगस, जीवाणु, सूत्रकृमि और उनके अंडे, प्यूपा, लावा, लटे आदि जमीन के अंदर मौजूद रहती है। उनका जीवन चक्र बना रहता है, वो अगली फसल पर अपनी हानि पहुंचाती है, तो उनके जीवन चक्र को भी तोड़ना आवश्यक होता है। यदि हम नहीं तोड़ते हैं तो वो हमारे फसल को काफ़ी ज़्यादा हानि पहुंचाती है।
इसके अलावा भी कई सारे ऐसे नुकसान हैं जो ग्रीष्मकालीन जुताई नहीं करने पर हमारी फसलों के ऊपर होते हैं। ये हो गई बात हमारी ग्रीष्मकालीन जुताई ना करने के होने वाले नुकसान के बारे में। अब हम बात करते हैं ग्रीष्मकालीन यानी कि गर्मी में गहरी जुताई के फायदों के बारे में। दोस्तों, गर्मी में गहरी जुताई से हमारे खेत पर जो फसल अवशेष बचे हुए होते हैं वो मिट्टी में मिलकर सड़ जाते हैं और उससे क्या होता है कि सेल्यूलोज का निर्माण होता है जो कि मिट्टी में चिपकाने वाले पदार्थ का निर्माण करते हैं और वो मिट्टी के कणों को आपस में चिपकाने में सहायक होते हैं। साथ ही मिट्टी में कार्बनिक पदार्थ की मात्रा भी बढ़ जाती है और गर्मी में गहरी जुताई से जमीन की भौतिक, रासायनिक एवं जैविक दशा बरकरार रहती है। साथ ही दोस्तों, ज़मीन भुरभुरी हो जाती है, यानी कि ज़मीन जो होती है वो ढीली हो जाती है, जिससे पौधे की जो जड़ें होती है वो अच्छे से ज़मीन के अंदर फैल जाती है और ज़मीन में मौजूद पोषक तत्वों को ग्रहण करती है, जिससे पौधे अच्छे विकास होते हैं, अच्छे विकसित हो जाते हैं। साथ ही ज़मीन में बरसात का जो पानी होता है उसे सोखने की क्षमता बढ़ती है, जो कि लंबे समय तक आपकी फसल को पानी की पूर्ति करती रहती है। गहरी जुताई से ज़मीन में वायु का संचार अच्छे से होता है। खरपतवार के जो बीज होते हैं वो ज़मीन के निचले हिस्से पे चले जाते हैं और जो कि वर्षा के समय उग नहीं पाते हैं, जिससे हम अनचाहे पौधों से निजात पाते हैं, यानी कि खरपतवार हमारे उस फसल के अंदर नहीं उग पाता है।
दोस्तों, गर्मियों में हम जैसी जुताई करते हैं यानी कि मिट्टी की पलटाई हम करते हैं, तो मिट्टी के पलटाई के साथ ज़मीन के अंदर मौजूद जो कीट होते हैं, जो अंडे होते हैं, जो प्यूपा होते हैं, लावा और लटे होती है, वो मिट्टी की ऊपर की तरफ आ जाती है, यानी खेत की ऊपरी सतह पर आ जाती है। जिससे होता क्या है, जैसे हमने गर्मियों में खेत को खाली छोड़ते हैं तो सूर्य की सीधी किरणें उनके ऊपर पड़ती है, यानी कि सूर्य का प्रकाश पड़ता है और जिससे खेत का तापमान बढ़ जाता है और वो वहाँ पर ख़त्म हो जाती है, जिससे आने वाली फसलों पर इनके नुकसान से किसान भाई आसानी से बच जाता है।
इसके अलावा दोस्तों, ज़मीन के अंदर कई सारी फफूंद रहती हैं। बहुत सारी फफूंद हम लोगों को फ़ायदा पहुंचाती है, फसलों को फ़ायदा पहुंचाती है, लेकिन इसके अलावा भी कई सारी ऐसी फफूंद होती है जो कि फसलों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। और ये जो फफूंद होती है वो फसल कटाई के साथ ही ज़मीन के अंदर छुप जाती है और ये बीजाणु के रूप में छुपी रहती है। और जैसे ही बीजाणु के रूप में छुपी रहती है, जैसे हम गहरी जुताई करते हैं तो ये फफूंद के बीजाणु ऊपर की तरफ आ जाते हैं और तापमान गर्म होता है, सीधी धूप पड़ती है, जिससे ये बीजाणु ख़त्म होते हैं और वो फफूंद भी हमारे खेतों से ख़त्म होती है। साथ ही दोस्तों, इल्ली पर भी नियंत्रण गहरी जुताई से होता है। दोस्तों, इल्लियों के भी जीवन चक्र होता है और उस जीवन चक्र में अनेक अवस्थाएँ होती है और अभी की जो अवस्था होती है वो कीटकोश के रूप में इल्ली ज़मीन के अंदर सुरक्षित रहती है और गहरी जुताई के दौरान वो कीटकोश ऊपर की तरफ आ जाते हैं, सीधी धूप उन पर पड़ती है, तापमान में वृद्धि होने के कारण उनकी सहन शक्ति खत्म होती है और काफ़ी हद तक वो कीटकोश मर जाते हैं, जिससे आने वाली फसल पर इल्लियों इल्लियों का जो प्रभाव रहता है वो भी कम हो जाता है। दोस्तों, ये तो हो गए ग्रीष्मकालीन गहरी जुताई के फायदे। अब हम बात करते हैं कि जुताई कब करें। तो दोस्तों, जैसे ही हम रबी की जो फसल होती है उसे काट देते हैं, उसके काटने के बाद ही हमें गहरी जुताई का कार्य स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि उस समय क्या होता है कि खेतों में नमी रहती है, नमी के कारण जुताई अच्छी होती है। जुताई अच्छी होने के साथ साथ ढेले भी अच्छे बनते हैं और जिसमें हवा का जो संचार होता है वो आसानी से होता है और अच्छा होता है। और अब हम बात करते हैं कि जुताई का समय क्या रखें, यानी कि किस समय हम अपने खेतों को जोतें। तो दोस्तों, सबसे जो अच्छा जुताई का जो समय होता है वो सुबह सुबह का समय होता है। सुबह आपको जुताई करना चाहिए। इसका मुख्य कारण ये रहता है कि जैसे हम सुबह जुताई करते हैं तो उस समय जो कीटों के दुश्मन है, जो प्राकृतिक कीटों के दुश्मन है, जैसे कि बगुला वगैरह, चिड़िया वगैरह, वो सक्रिय रहते हैं और भूखे भी रहते हैं। जैसे हम जुताई करते हैं उसके अंदर से कीट कीड़े निकलते हैं तो वो पक्षी भूखे होते हैं तो वो उन्हें खाकर वहीं ख़त्म कर देते हैं, जिससे काफ़ी हद तक हमारे कीटों को वो पक्षी वहीं पर ख़त्म कर देते हैं। गर्मी में गहरी जुताई का जो कार्य है वो मार्च अप्रैल तक इसे आप ख़त्म कर लें, ताकि आपको ग्रीष्मकालीन जुताई का पूरा पूरा फ़ायदा मिल सके। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि जुताई कैसे करें और क्या सावधानियां रखें। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें प्रति तीन वर्षों में एक बार अपने खेत की गहरी जुताई करना आवश्यक होता है। हमें हर साल गहरी जुताई की आवश्यकता नहीं होती है और जुताई हमेशा मिट्टी पलटने वाले हल से करना चाहिए। और मैं अपने खेतों के लिए पलटी प्लाव का उपयोग करता हूं, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। साथ ही जो प्लो है आपका वो 25 से 30 सेंटीमीटर गहराई तक तो लगना चाहिए और उससे क्या होगा कि आपकी जो मिट्टी अंदर की जो मिट्टी है अच्छे से पलट के बाहर की तरफ आ जाएगी। और हमेशा ध्यान ये रखना चाहिए दोस्तों कि जो आपके खेत का ढलान है उसके विपरीत दिशा में हमें जुताई करना चाहिए, यानी कि उत्तर से दक्षिण की तरफ आपका ढलान है तो पूर्व से पश्चिम की तरफ आपको जुताई करना चाहिए। इसका फ़ायदा यह होता है दोस्तों कि जब भी बरसात आती है या बरसात का पानी आता है तो वो बह के खेत से बाहर नहीं जाता है। अगर वो खेत से बहकर बाहर जाता है तो उसके साथ कई सारे पोषक तत्व भी चले जाते हैं। और अगर विपरीत दिशा में हम जुताई करते हैं तो पोषक तत्व के साथ पानी के साथ पोषक तत्व जमीन के अंदर उतर जाते हैं और पौधे को लंबे समय तक वो अच्छा विकास करने में सहायक होते हैं। साथ ही किसान भाइयों, ध्यान ये भी रखना चाहिए कि जब भी आप सिंचाई करें तो मिट्टी के ढेले बनने चाहिए। ऐसा नहीं हो कि मिट्टी बिल्कुल भुरभुरी हो जाए। अगर ऐसा मिट्टी बिल्कुल बारीक हो जाएगी, भुरभुरी हो जाएगी तो गर्मियों में तेज़ हवा के कारण मृदा अपरदन की समस्या बढ़ जाएगी। और दोस्तों, रेतीले जो इलाके हैं वहाँ गर्मी में जुताई ना करें। और दोस्तों, एक और ध्यान रखना चाहिए, पूरे खेत में एक समान जुताई हमें करना चाहिए, बिना जुताई वाला कोई भी हिस्सा नहीं रखना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे कुछ सावधानियाँ और जुताई का समय और इसके फ़ायदे, नहीं करने के नुकसान। और इसके अलावा भी कई सारी चीज़ें मैं भूल गया हूँ तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए ताकि दूसरे किसान भाइयों को इसका फ़ायदा हो सके। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जब भी हम यहाँ खेती और किसानों से जुड़ी जानकारी डालें तो उसकी सूचना आप तक पहुँच पाए।
तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज की यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। लाइक करने के साथ साथ अन्य किसान भाइयों को शेयर भी करिएगा। और दोस्तों, जल्द मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय भारत, जय किसान।